हेलो दोस्तों, जेके कंपनी का Angle grinder machine model number है एट ज़ीरो वन। तो मेरे पास रिपेयर करने लेके आया है, बोल रहा था इसमें आगे वाला जो Bearing है ना बहुत ज़्यादा प्ले है। तो पहले हमें क्या करना है, मशीन में जितने भी प्रॉब्लम है हमें उसको अच्छे से देखना है। देखिए आगे वाला जो Bearing है ना बहुत ज़्यादा प्ले हो गया है। तो इसमें प्ले होने का जो कारण होता है ना, Bearing डैमेज होने पर ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। धीरे धीरे करके मशीन को ओपन करते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। कि मैंने कुछ नोटिस किए हैं तो आपके साथ शेयर करते हैं। मशीन किसने रिपेयर किया है, इसमें Gear box भी टूट गया है। तो Gear box ऐसे तो कभी नहीं टूटते हैं, तो टूटने का क्या वजह है हमें थोड़ा देखना है। देखिए इसमें जो Gear box है ना, जहाँ पे पुश लॉक स्विच होता है, उसको कभी कभार जब चलते हैं ना प्रेस करने पर टूट जाता है। तो हो सकता है ऐसे हुआ है। इसमें Gear भी थोड़ा स्लिप हो गया है। और ये जो Spindle है ना, Spindle किसी ने पहले रिपेयर किया है, Bearing चेंज किए है, उसमें Spindle जब हैमर से टक्कर मारते हैं ना उसमें थोड़ा बैठ जाता है, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो मशीन में क्या हुआ है हमें पता नहीं है। धीरे धीरे करके मशीन को हम ओपन करते हैं और Spindle का आगे वाला जो हिस्सा है ना आप थोड़ा साफ करेंगे आपको देख के पता चलता है इसमें हैमर से टक्कर मारे हैं, तो इसमें बैंड हो सकता है। तो बैंड होने पर इसको किसी ने फिट कर देंगे ना, मशीन बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करेगा और वाइब्रेशन होने पर भी एक्सीडेंट होते हैं। हो सकता है ऐसे कुछ प्रॉब्लम हुआ। तो मशीन आप रिपेयर करते हो तो आपके पास सही टूल्स होना चाहिए और सही जानकारी भी होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, आपसे गलत रिपेयर होने से मशीन डैमेज हो सकता है। तो आपको अच्छे से रिपेयर करना है, आपको अच्छे काम सीखना है, नहीं तो आपसे गलती की वजह से किसी का मशीन में बहुत सारे सामान डैमेज हो सकता है, उसका मशीन फेंकना भी पड़ सकता है। तो हाउसिंग बड़े से ओपन हो गया, आगे वाला Bearing बहुत ज़्यादा प्ले है, तो आपके साथ शेयर करते देखिए। Bearing का साइज है six two double zero one. तो ये डेल कंपनी मशीन जैसा है, फिटिंग्स आपको सेम देखने को मिलते हैं। इसमें पत्ती थोड़ा कटिंग हो गया, इसमें Gear स्लिप हो गया है, Spindle भी डैमेज कर दिया है। तो इसमें हमें Bearing चेंज करना है, Gear चेंज करना है, Spindle चेंज करना है। तो सोचो इसमें आपको हाउसिंग छोड़ के इसमें Gear box आपको चेंज करना है। तो कार्बन ओपन करके मशीन को ओपन करते हैं।
ओपन करने के बाद मैंने कुछ देखा, इसमें Bearing है ना बॉडी का अंदर रह गया है। तो ये होने का दो वजह होता है। तो फिटिंग्स में प्रॉब्लम होने पर बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होने पर क्या होता है, Bearing का जो प्लेस है ना डैमेज हो जाता है। और दूसरे जो कारण होता है, इसमें Armature का जो लोहे का क्वालिटी है ना वो थोड़ा ख़राब होने पर ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। तो देखिए इसमें घर्षण हो रहा है, आगे वाला Bearing थोड़ा प्ले है और मशीन देख के तो लग रहा है नया मशीन है, ज़्यादा दिन नहीं हुआ है। तो मशीन दो काम में यूज़ कर सकते हैं, मार्बल में पॉलिश के लिए यूज़ कर रहा था, नहीं तो जो एडवेस्टर होता है ना तो उसको कटिंग करने के लिए यूज़ कर रहा है। तो इसी वजह से आपको सफ़ेद डस्ट देखने को मिलते हैं। तो अंदर Bearing रह गया है, तो Bearing को हमें बाहर करना है। देखिए इसमें जो जहाँ पे Bearing फिटिंग होता है ना, ये थोड़ा प्ले हो गया है। तो नया Bearing फिटिंग करके आपको दिखाएंगे। ऐसे आप रिपेयर कर सकते हो, रिपेयर उतना अच्छा से नहीं होता है। फिर क्योंकि देखिए रिपेयर करके मैंने देखा है उतना बड़े से काम नहीं होता है। तो चेंज करने पर बड़े से फिटिंग रहेगा, आप बड़े से काम कर पाओगे। ले ली है नया Bearing हम फिटिंग करके आपको दिखा रहे हैं। देखिए इजी अंदर जा रहा है, तो आप सोचोगे इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो पीछे वाला Bearing का बहुत ही ज़्यादा काम होता है, उसमें वाइब्रेशन को पकड़ते हैं। तो इसमें थोड़ा सा भी वाइब्रेशन रहने पर Bearing बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करेगा, आगे वाला Bearing बहुत ज़्यादा टूटेगा। तो आपको इसमें फेविक्विक देके रिपेयर तो कर लेते हैं, मैंने बहुत बार रिपेयर किए हैं, उतना अच्छे से वर्क नहीं करते हैं। तो Armature आप चेंज कर देंगे ना, बहुत अच्छे से वर्क करेगा और जल्दी डैमेज नहीं होगा। तो आगे वाला Bearing तो बिल्कुल ठीक था, इसमें क्या प्रॉब्लम है मेरे को पता नहीं है। तो Gear box भी टूट गया है, तो क्या हो सकता है, हो सकता है इसमें गलत रिपेयर, नहीं तो इसमें जब चल रहा था मशीन उसमें पुश लॉक स्विच दबा दिया। देखिए इसमें Spindle भी डैमेज कर दिया, इसमें Gear भी डैमेज हुआ है, Bearing भी डैमेज है। तो ये तो देख के पता चल रहा है मशीन किसी ने रिपेयर किया है, उसमें गलत रिपेयर किया है। तो क्या हुआ है, जो मशीन लेके आया वही बोल सकते हैं इसमें क्या हुआ है। तो मशीन को रिपेयर करके कोई फ़ायदा नहीं है, Armature डैमेज हो गया, उसमें Gear box डैमेज हो गया, उसमें Spindle सब कुछ Bearing भी डैमेज हुआ है। तो मशीन को फेंकना ही अच्छा रहेगा, आप नया मशीन खरीद सकते हो, बहुत अच्छे से वर्क करेगा। इसमें बहुत सारा सामान आपको चेंज करना पड़ेगा तब इसको ठीक होंगे। इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा भी आएगा। Bearing अंदर रह गया है, उसको हम बाहर कर लेते हैं, बड़े से बाहर हो गया। और पीछे वाला जो रबर है ना बहुत ही अच्छे दिया है, जल्दी डैमेज नहीं होता है, बहुत ही अच्छे रबर कंपनी ने यूज़ किया है। मेरे पास रिपेयर करने लेके आया था, मैंने देखा इसमें बहुत सारे सामान ख़राब है, तो ऐसे हम छोड़ देते हैं, कस्टमर को दिखाएंगे, उसके बातें करेंगे, तो यदि बोलेंगे उसको रिपेयर कर दो, हम रिपेयर कर देंगे।